हेलो, सभी को मेरी तरफ से प्यार भरा नमस्कार। आशा करता हूँ सब अच्छे होंगे। मैं Rohit Kumar UC LIVE channel से आपके लिए नेक्स्ट क्लास लेके आया हूँ। तो हमने एक सीरीज़ स्टार्ट की हुई है जिसमें हम SSC CGL के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनको डिस्कस कर रहे हैं, जहाँ पे general science, जनरल स्टडी जितने भी क्वेश्चन है, चाहे वो पॉलिटी के रिगार्डिंग हो, चाहे वो हिस्ट्री के रिगार्डिंग हो, जहाँ से भी जो क्वेश्चन है वो मैं यहाँ पे डिस्कस कर रहा हूँ। तो ये हमारा चौथा पार्ट है। जिन्होंने पहले की क्लासेस नहीं देखी हुई हैं वो पहले पहले की क्लासेस देखें ताकि आपको पता चल जाए कि हम हमने कौन सी सीरीज़ स्टार्ट की हुई। और ये बहुत ही महत्वपूर्ण सीरीज़ है जो आपके आने वाले एग्ज़ाम में आपको बहुत फ़ायदा पहुंचाएगी। तो यूसी, UC LIVE चैनल के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करें। वीडियो को लाइक, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपसे यही कहूँगा कि मेरा आंसर बताने से पहले एक बार अपना खुद का आंसर ज़रूर एनालाइज करें ताकि आपको पता चल जाए कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है। तो आज का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। तो पहला क्वेश्चन कहा गया है कि जो सी आर फॉर्मूला था वो कौन लेके आया था। ठीक है, सी आर फॉर्मूला कौन लेके आया था, कब लेके आए थे? तो जो सी आर फॉर्मूला था वो लेके आए थे सी राजा गोपालाचारी। सी राजा गोपालाचारी जो थे इनके द्वारा ये फॉर्मूला लेके आए थे और ये फॉर्मूला ये 1944 और 1945 के बीच में लेके आए थे। ये जो थे ये हमारे पास जो ये जो थे ये भारत के लास्ट गवर्नर जनरल थे। कौन थे ये? भारत के लास्ट गवर्नर जनरल थे, भारत के लास्ट गवर्नर जनरल थे ये। ठीक है जी, गवर्नर जनरल थे और पहले भारतीय थे जो गवर्नर जनरल बने थे। और फर्स्ट क्या थे ये? फर्स्ट इंडियन थे जिनको गवर्नर जनरल बनाया गया था। ठीक है, गवर्नर जनरल बनाया गया था। पहले भारतीय थे जिन्हें गवर्नर जनरल बनाया गया था और लास्ट के लास्ट और भारत के लास्ट गवर्नर जनरल थे। पूछा जाए कि पहला, पहले जो फ्री इंडिया, जो भारत आज़ाद हो गया था तो उस टाइम जो गवर्नर जनरल थे वो कौन थे? लॉर्ड, लॉर्ड माउंटबेटन। कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन जो थे, माउंटबेटन जो थे वो भारत के लास्ट पहले गवर्नर जनरल, मतलब फ्री इंडिया के पहले गवर्नर जनरल थे और लास्ट गवर्नर जनरल भी यही थे। इम्पोर्टेंट है, ठीक है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि भारत फ्री इंडिया के पहले गवर्नर जनरल कौन थे? लॉर्ड माउंटबेटन थे। और भारत ब्रिटिश इंडिया के लास्ट गवर्नर जनरल कौन थे? तो वो भी कौन थे? माउंटबेटन। और भारत के पहले भारतीय कौन थे जो गवर्नर जनरल बने थे? तो वो थे सी राजा गोपालाचारी और लास्ट गवर्नर जनरल भी यही थे जो 1948 से लेकर 1950 तक रहे थे। ठीक है, उसके बाद इस पोस्ट को ख़त्म कर दिया गया था और हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लागू कर दिया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि वह कौन सी कंट्री है जिसके द्वारा सबसे पहले goods and service tax introduce किया गया था, कौन लेके आया था, किसने लागू किया था? तो इसका सही आंसर है हमारे पास फ्रांस। कि फ्रांस पहली कंट्री थी जिसके द्वारा जीएसटी इम्प्लीमेंट किया गया था। तो जीएसटी को इन्होंने इम्प्लीमेंट करा था 1954। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है कि फ्रांस के द्वारा इसको पहली बार इम्प्लीमेंट किया गया था 1954 में, और भारत के द्वारा और इंडिया के द्वारा इसको कब इम्प्लीमेंट किया गया था? ठीक है, इंडिया ने इसको इम्प्लीमेंट करा था, इंट्रोड्यूस करा था, लागू करा था 1 जुलाई 2017। 1 जुलाई 2017 को हमारा जो संविधान है उसमें 101 मा जो संशोधन हुआ था, जो अमेंडमेंट की गई थी, ठीक है जी, जो अमेंडमेंट की गई थी 101 में अमेंडमेंट की गई थी भारतीय जो भारत का जो संविधान है उसमें, और जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया था, जीएसटी को उसके अंदर डाला था। अब जो जीएसटी को जब इम्प्लीमेंट किया गया था तब जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे, ठीक है, जो हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे वो कौन थे? अरुण जेटली। कौन थे? अरुण जेटली। ठीक है जी, अरुण जेटली जी जो थे वो क्या थे? हमारे फाइनेंस मिनिस्टर थे। और ये जो हमारे पास कौन सा संशोधन था? 101वां संशोधन था, और 1 जुलाई 2017 को भारत में जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया। और फ्रांस में सबसे पहले इम्प्लीमेंट किया गया था उन उन्नीस सौ चौवन में, 1954 में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास एक प्रसिद्ध वृक्ष की प्रसिद्ध प्रजाति सुंदरी, ठीक है, वो कहाँ पे पाई जाती है, किस जंगल में पाई जाती है, किस वन में पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर है वो है हमारे पास मैनग्रोव। कौन से? मैनग्रोव जो फॉरेस्ट होते हैं उसकी एक प्रजाति है जिसको क्या बोला जाता है? सुंदरी बोला जाता है। और ये जो सुंदरी वन है ये कहाँ पे पाए जाते हैं? तो जो हमारे पास सुंदरबन डेल्टा है, ठीक है, कौन सा सुंदरबन जो डेल्टा है, सुंदरबन जो डेल्टा है वहाँ पे ये पाए जाते हैं, इसीलिए वहाँ पे सुंदरी पेड़ पाया जाता है, इसीलिए उसे क्या कहा जाता है? सुंदरबन डेल्टा के नाम से जाना जाता है। जहाँ पे हमारे पास जो वेस्ट, जो हमारे पास जो बंगाली टाइगर होते हैं, ठीक है, जो बंगाली टाइगर है वो वहाँ पे रहता है। और ये जो सुंदरी जो हमारे पास ये जो डेल्टा है ये कहाँ कहाँ पे है, सुंदरी जो पेड़ है ये कहाँ पे है, कहाँ पे पाए जाते हैं? वेस्ट बंगाल और जो हमारे पास अंडमान एंड निकोबार, यहाँ दोनों जगह ये वाले पेड़ पाए जाते हैं। कौन से? सुंदरी जो पेड़ है। वो जो हमारे पास बंगाल का जो हमारे हमारे पास बंगाली टाइगर है वो भी यहीं पे पाया जाता है, जो हमारे पास सुंदरबन डेल्टा है वहाँ। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो हमारे पास आ, कौन सा जो हमारे पास आ, एक कैटिनेशन प्रोसेस होती है, ठीक है, जिसमें वो प्रबल होता है दिखाने के लिए। तो कैटिनेशन प्रोसेस क्या होती है कि ऐसा एलिमेंट जो सबसे लंबी चेन बनाता हो उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है कैटिनेशन। अब जो सबसे लंबी चेन बनाने वाला जो यहाँ पे जो एक एलिमेंट है, जो हमारे पास एटम है, वो कौन सा है, कार्बन। तो कार्बन की जो चेन होती है वो बहुत, बहुत लंबी होती है, ठीक है। कार्बन आपस, आपस के साथ मतलब जुड़ जाता है, कार्बन एक कार्बन के साथ जुड़ेगी फिर आगे, तो ये चेन लंबी चलती रहती है। तो कार्बन जो हमारे पास एटम होता है वो क्या दिखाता है हमारे पास, कैटिनेशन जो हमारे पास गुण है उसको दर्शाता है। इंपॉर्टेंट है क्योंकि कैटिनेशन क्या होता है कि कार्बन कंपाउंड आपस में बहुत लंबी चेन बनाते हैं, उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है कैटिनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि जो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है उसने 2018 में किसी चीज़ को बाहर निकाल दिया था और उसने कहा था कि 2022 में हम उसको फिर इंट्रोड्यूस कर लेंगे, उसको फिर इंट्रोड्यूस करेंगे। तो 2022 की जो एशियन जो हमारे पास ओलंपिक, जो ओलंपिक काउंसिल ऑफ एशिया है उनके द्वारा जो एशियन गेम होगी उसमें फिर इनको मतलब इंक्लूड कर लिया जाएगा एशियन खेलों में। तो वो कौन सी चीज़ है जिसको 2018 में क्या कर दिया गया था, निकाल दिया गया था और 2022 की जो ओलंपिक गेम्स है उनमें फिर इंट्रोड्यूस कर लिया, तो वो क्या है जी, हमारी क्रिकेट, ठीक है। तो जो क्रिकेट है इसको 2018 में निकाल दिया गया था और 2022 में इनको इसको फिर री इंट्रोड्यूस किया जा रहा है, मतलब दोबारा से लाया जा रहा है। इससे पहले 2010, 2010 और 2014 में भी जो क्रिकेट थी वो एशियन गेम में थी। जब 2014 में जब एशियन गेम्स हुई थी तो इसमें जो हमारे पास गोल्ड मेडल जीता था श्रीलंका जो थी उन्होंने जीता था मेंस में, और जो हमारे पास, जो हमारे पास पाकिस्तान थी इन्होंने जीता था वुमेन्स में, ठीक है जी। अब हमारे पास जो 2010 का था इसमें जो बांग्लादेश थी इन्होंने जीता था मेंस में, और जो हमारे पास यहाँ पे पाकिस्तान था तो इन्होंने जीता था, ठीक है जी। और 2010 और 2014 का जो एशियन गेम्स हुई थी उसमें इंडिया ने पार्टिसिपेट नहीं करा, इंडिया ने इसमें दोनों गेम्स में जो एशियन गेम्स थी उसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। इंपॉर्टेंट है, ठीक है। भारत में इस भारत, भारत ने इसमें पार्टिसिपेट नहीं करा था। जो एशियन, एशियन जो खे-, हमारे पास गेम्स होती हैं, जो एशियन गेम्स होती है उसमें पार्टिसिपेट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, कहा गया है कि जो हमारे पास एक डायनेस्टी है जिसका नाम है बडियार वंश है, उस, उस, उसका जो शासन था वो कहाँ पे था, क्लियर है। और जो बडियार रियासत थी तो, तो इसको किसके द्वारा, द्वारा बसाया गया था और ये कब से कब तक रही थी, मैं ये आपको बताऊंगा। तो इसका जो सही आंसर है वो है मैसूर। जो बडियार वंश था वो उस, उसका जो शासन था वो कहाँ पे था, मैसूर में था। और इन्होंने जो शासन किया हुआ है वो तेरह सौ निन्यानवे से लेकर नाइनटीन फोर्टी सेवन, उन्नीस सौ सैंतालीस तक इनका शासन रहा है। और इसकी जो संस्थापक थे, इस जो बडियार जो वंश था इसके जो संस्थापक थे जिनका जो नाम था वो क्या था, बिजियान, ठीक है। और ये कहाँ से बिलोंग करते थे, किस कम्युनिटी को बिलोंग करते थे, उसका नाम था अरूसु, अरूसु, ठीक है। अरूसु एक कम्युनिटी थी, वो कहाँ की थी, तो वो थी कर्नाटका की। कहाँ की थी, कर्नाटका। इनके द्वारा इस रियासत जो ये हमारे पास वंश था, जो डायनेस्टी थी, उसकी स्थापना की गई थी विजयान के द्वारा। और ये किस कम्युनिटी से संबंध रखते थे, आरूसु जो कम्युनिटी थी वो जो थी कर्नाटका थी, उनके द्वारा इस रियासत की स्थापना। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो हमारे पास मलीमठ एक कमेटी है, एक समिति है, तो वो किस, उनके द्वारा किस, वो जो कमेटी है वो किसके साथ संबंध रखती है। तो ये जो मलीमठ हमारे पास मलीमठ समिति है, तो इसका जो सही आंसर है ये है हमारे पास आपराधिक न्याय प्रणाली से में सुधार। कि जो हमारे पास क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम रिफॉर्म है तो वो किस कमेटी के द्वारा कहा गया था, किसके द्वारा सुधार लाए गए थे, तो वो मलीमठ कमेटी थी। और ये जो कमेटी आई थी ये आई थी दो हज़ार में। अब आई थी दो हज़ार में ये कमेटी गठित की गई थी। और इस कमेटी ने क्या बोला कि जो हमारे पास क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है उसमें सुधार करने की ज़रूरत है। इम्पोर्टेंट है कि मलीमठ कमेटी किससे रिलेटेड है, तो इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास कि जो हमारे पास मुगल पंद्रह सौ चौंसठ में मुगल सेना से लड़ते हुए गढ़ा कटवा की रक्षा के दौरान किस रानी की मृत्यु हो गई थी। तो जो मुगल सेना से लड़ते हुए मतलब वहाँ की रक्षा करते हुए एक रानी की मृत्यु हो गई थी, तो उस रानी का क्या नाम था, तो उस रानी का नाम था रानी दुर्गावती। कौन थी? रानी दुर्गावती। और रानी दुर्गावती ने जो शासन किया है वो किया हुआ है पंद्रह सौ चालीस से लेकर पंद्रह सौ चौंसठ तक, जब तक वो मरी नहीं तब तक वो शासन पे, ठीक है। अब इस जो रानी दुर्गावती थी इस पे अटैक करने के लिए जो अकबर, ठीक है जी, अकबर जो किंग थे उसने आदेश दिए थे। किसको आदेश दिया था? जो हमारे पास एक बंदा हुआ करता था जिसका नाम था ख्वाजा अब्दुल, ख्वाजा अब्दुल अब्दुल मजीद, ख्वाजा अब्दुल जो हमारे पास मजीद आसफ खान, ठीक है, इसको क्या किया था, अटैक करने के लिए आदेश दिया गया था किसके द्वारा, अकबर के द्वारा। नाम मैं फिर रिपीट कर रहा हूँ, ख्वाजा अब्दुल मजीद आसफ खान को क्या बोला था, परमिशन दी थी अटैक करने के लिए, किसने दी थी, अकबर ने दी थी। और वहाँ पे उसकी रक्षा करते हुए रानी दुर्गावती की मृत्यु होगी और उनका जो शासन था वो पंद्रह सौ, मतलब उनकी जो मृत्यु हुई वो पंद्रह सौ चौंसठ में हुई। उनका, उन्होंने जो शासन किया वो पंद्रह सौ चालीस से लेकर पंद्रह सौ चौंसठ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है हमारे पास जो methyl propane is an the isomer, कि जो हमारे पास मिथाइल प्रोपेन होता है वो आइसोमर होता है, तो किसका होता है, तो वो होता है एन प्रोपेन। जो हमारे पास जो मिथाइल प्रोपेन का जो हमारे पास सही आंसर है वो क्या है, एन ब्यूटेन। तो इसका जो हमारे पास फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, C H C S three three, ये हमारे पास फॉर्मूला होता है किसका, मिथाइल प्रोपेन। किसका होता है ये, मिथाइल प्रोपेन का। तो वो आइसोमर किसका है, एन ब्यूटेन का। ब्यूटीन मतलब यहाँ पे कितने बॉन्ड होंगे, डबल बॉन्ड। इन का मतलब डबल बॉन्ड, एन का मतलब वन सिंगल बॉन्ड। अगर कार्बन सिंगल बॉन्ड बनाती है तो उसको कहा जाता है एन, अगर कार्बन डबल बॉन्ड बनाती है उसको कहा जाता है ईन, अगर कार्बन ट्रिपल बॉन्ड बनाती है तो उसको कहा जाता है एन। ठीक है जी। न-, अब क्या होता है कि जब सिंगल बॉन्ड डबल बॉन्ड बनाती है तो इसमें एक सिग्मा होगा, एक पाई बॉन्ड होता है। इसमें क्या होता है, एक सिग्मा होता है, एक दो सिग्मा होते हैं और एक पाई बॉन्ड होता है, और इसमें एक सिग्मा होता है। ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास दो दोराबाजी टाटा जो थे, दोराबाजी जो टाटा थे, उनके द्वारा टा, Tata iron and steel company को ब-, आ, की स्थापना की गई थी। तो इनके द्वारा इसकी स्थापना कब की गई थी? तो इनके द्वारा इसकी स्थापना जो की गई थी उन्नीस सौ सात में। कब की गई थी? उन्नीस सौ सात में की गई थी। और कहाँ पे की गई थी? बॉम्बे। कहाँ पे की गई थी? बॉम्बे में इसकी स्थापना की गई थी इनके द्वारा। नेक्स्ट हमारे पास जो हमारे पास, अ, एक, इसका जो एग्जैक्ट जो हमारे पास डेट है, अ, जो इसकी एग्जैक्ट जो हमारे पास डेट है तो वो क्या है, छब्बीस अगस्त, छब्बीस अगस्त उन्नीस सौ सात। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो बौद्ध, बौद्धों द्वारा बुरी आत्माओं को दूर करने के लिए किए जाने वाला जो एक नृत्य है जो हिमाचल प्रदेश में, अ, परफॉर्म किया जाता है तो उसको क्या कहा जाता है? तो उसको क्या कहा जाता है? छोमो। क्या कहा जाता है उसको? छोमो जो ऐसा है इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर जो बी है that is the नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, सुप्रीम कोर्ट के पहले न्यायाधीश का नाम बताइए जिनके खिलाफ स्वतंत्र भारत की संसद में महाभियोग का प्रस्ताव पेश किया गया था, प्रस्ताव पारित किया गया था। तो वो कौन से न्यायाधीश थे जिन पे इम्पीचमेंट की प्रोसेस चलाई गई थी, महाभियोग चलाया गया था, तो वो कहाँ, कब, वो कौन से थे हमारे पास चीफ जस्टिस? तो वो कौन थे चीफ जस्टिस हमारे पास? न्यायमूर्ति रामस्वामी। कौन थे? न्यायमूर्ति रामस्वामी जो थे, उन पे ये जो प्रोसेस है ये चलाई गई थी, ठीक है जी। और ये जो हमारे पास प्रोसेस है ये कब चलाई गई थी? ये चलाई गई थी हमारे पास छब्बीस अगस्त, छब्बीस अगस्त दो हज़ार, छब्बीस अगस्त दो हज़ार ग्यारह में ये जो प्रोसेस है ये इन पे ऊपर चलाई गई थी। और ये चलाई गई थी राज्य, कहाँ पे चलाई गई थी ये? राज्यसभा। जो इम्पीचमेंट की प्रोसेस होती है वो किसी भी होस, जो हमारे पास संसद के सदन होते हैं किसी में भी पारित किया जा सकता है इम्पीचमेंट की प्रोसेस को। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व उपधातु है? मतलब जो हमारे पास उपधातु है तो इसमें से कौन सा जो इसका सही आंसर है? सही आंसर है हमारे पास सिलिकॉन। सिलिकॉन क्या है हमारे पास? उपधातु। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अपनी ठोस अवस्था में कौन सी गैस को शुष्क बर्फ भी कहा जाता है? ये क्वेश्चन पहले भी आया हुआ है, दोबारा फिर रिपीट हो गया है। तो किसको कहा जाता है जो हमारे पास ड्राई आइस होती है, सॉलिड स्टेट जो हमारे पास होती है उसको ड्राई आइस के नाम से भी कहा जाता है। तो वो कौन सी है हमारे पास? वो है हमारे पास कार्बन डाइऑक्साइड। कौन सी है वो? Carbon dioxide. Clear है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, नेक्स्ट है हमारे पास, कहा गया है कि जो 1026 में किसके, किसने प्रसिद्ध सोमनाथ मंदिर आक्रमण करके उसे लूटा था, तो वो कौन था? तो इसका सही आंसर क्या है? मोहम्मद गजनवी। ठीक है, मोहम्मद जो गजनी था, मोहम्मद गजनी जो था उसके द्वारा कहाँ किया गया था? जो सोमनाथ का मंदिर है उस पर अटैक किया गया था। और जब इसने इसको लूटा था तो इसका जाते जो वापसी टाइम जो इसका युद्ध हुआ था वो किसके साथ हुआ था? जो पृथ्वीराज चौहान थे उनके साथ इसका युद्ध, मतलब इसने युद्ध लड़ा था। और वो कौन सी लड़ाई थी? तेहरान, तेहरान की जो लड़ाई हुई थी, तेहरान की जो लड़ाई थी, ठीक है जी, वो उन ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई थी, फर्स्ट बैटल जो हुई थी। सेकंड जो हुई थी वो 1192 में हुई थी, ये 91 में हुई थी, ये 92 में हुई थी, ठीक है। तो ये तीन बैटल्स हुई थी पृथ्वीराज चौहान और जो हमारे पास मोहम्मद गजनी था उसके, सॉरी मोहम्मद जो हमारे पास गजनी गोरी, ठीक है, उसके बीच में ये तेहरान की लड़ाई हुई थी जब, ठीक है, जो सोमनाथ मंदिर को लूट के जा रहा था, ठीक है, तो उसमें उनके बीच में ये लड़ाई हुई थी। अब जो ये मोहम्मद गजनी था ये कहाँ का था, तो ये कहाँ का था, ये था हमारे पास तुर्की। कहाँ का था ये, तुर्की का था। और इसने जो जो यहाँ पे इसका जो शासन था वो वन, इसका जो शासन था वो 998 से लेकर 1026 तक था, क्लियर है जी। और इसकी जो कब्र है, जो इसकी कब्र बनाई गई है वो कहाँ पे है, अफगानिस्तान। कहाँ पे है ये, अफगानिस्तान में इसकी कब्र है, ठीक है। इसके मरने के बाद इसकी, इसको जो दफनाया गया था वो कहाँ दफनाया गया था, अफगानिस्तान में दफनाया गया, क्लियर है। नेक्स्ट देखते हैं, जो मोहम्मद गोरी, मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में जो युद्ध हुआ था वो जो हुआ था वो तेहरान की जो लड़ाई हुई थी वो ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई थी, ग्यारह सौ बानवे में हुई थी। और ये जो हमारे पास फिर जो तीसरी लड़ाई हुई थी, पहली दो लड़ाइयों में जो था, जो पृथ्वीराज चौहान पहली लड़ाई में जीत गया था, ठीक है। फिर ये भाग, जो मोहम्मद गोरी था वो भाग गया था, फिर वापस आया था, फिर अटैक किया था। और तीसरी लड़ाई भी इसी के बीच में हुई थी जब जो हम, हमारे पास पृथ्वीराज चौहान को पकड़ के ये ले गए थे, ठीक है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कहा गया है कि जो पहली महिला पुलिस निर्देशक कौन थी, पौंडुचेरी की जो पहली पुलिस निर्देश महानिदेशक थी वो कौन थी, तो इसका जो सही आंसर है हमारे पास वो है सुंदरी, सुंदरी नंदा, ठीक है जी। ये नहीं है किरण बेदी नहीं है, इसका सही आंसर क्या है, सुंदरी नंदा जो है वो इसका सही आंसर है। Option number C is a right answer, ठीक है। ये 1988 बैच की, बैच की पास आउट है, आईपीएस है, बैच की है ये, ठीक है। ये पहले हमारे पास बाद में इनकी ट्रांसफ़र कर दी गई थी दिल्ली। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ उड़ीसा के बद-, बादाम फंड खदानों से खनन किया जाता है, तो वो कौन सा है, तो इसका सही आंसर क्या है, हेमाटाइट। जो हेमाटाइट है वो हमारे पास और होती है, ठीक है जी। ये और है और ये सबसे इम्पोर्टेंट और होती है जो यहाँ से निकाली जाती है, कहाँ के, उड़ीसा का जो हमारे पास बादाम फंड जो है माइंस है वहाँ से इसको निकाला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
जो फेसबुक के संस्थापक हैं उनका नाम क्या है? तो ये तो सभी को पता होगा कि फेसबुक के संस्थापक कौन है। तो इसका सही आंसर है हमारे पास मार्क जुकरबर्ग। ठीक है, जो मार्क जुकरबर्ग हैं वो क्या है, फेसबुक के जो है हमारे पास संस्थापक। क्लियर है जी। आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताइए कि जो फेसबुक है उसका नाम चेंज कर दिया गया है, फेसबुक का जो नाम है वो बदल दिया गया है, तो उसका क्या नाम बदल दिया, क्या रख दिया गया है, नया नाम क्या है फेसबुक का, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए। वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर करें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपका जो एसएससी का आने वाला पेपर है उसमें आपकी तैयारी, आपको फ़ायदा मिले। ठीक है जी, नेक्स्ट देखते हैं। कहा गया है कि 1876 में कोलकाता के, कोलकाता में इंडियन नेशनल एसोसिएशन की स्थापना की गई, तो वो किसके द्वारा इंडियन जो एसोसिएशन, जो इंडियन नेशनल एसोसिएशन थी उसकी स्थापना किसके द्वारा की गई? तो इसका सही आंसर क्या है, आनंद मोहन बोस। कौन थे? आनंद मोहन बोस। आनंद मोहन बोस के द्वारा 1876 में एक ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना की गई और उस ऑर्गेनाइजेशन का नाम क्या था? इंडियन, क्या नाम था? Indian national association. क्या था? इंडियन नेशनल एसोसिएशन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। तो आपको हर एक ऑर्गेनाइजेशन जो है वो इम्पोर्टेंट रहती है, किसके द्वारा कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई। ठीक है जी, तो ये हमारे पास 1876 में इंडियन नेशनल जो एसोसिएशन है उसकी स्थापना की गई और किसके द्वारा की गई? आनंद मोहन। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि खेल नृत्य शैली ठोडा, ठीक है, जो हमारे पास ठोडा है वो किस राज्य से संबंध रखती है? तो ठोडा जो है हमारे पास वो किस राज्य का जो हमारे पास खेल नृत्य है तो वो कहाँ का है? हिमाचल प्रदेश। ठीक है, जो ठोडा है ये हमारे पास किस राज्य से बिलोंग करता है? ये जो नृत्य है ये एक खेल नृत्य शैली है, तो ये कहाँ की है? तो ये है हिमाचल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है निम्नलिखित में से कौन सा भारत में बिजली उत्पादन के लिए सबसे महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण कच्चा माल है? तो जो बिजली को उत्पाद किया जाता है उसमें सबसे ज़्यादा जो रॉ मटेरियल है पावर जनरेट करने के लिए रॉ मटेरियल कौन सा है, तो वो कौन सा है? कोयला। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर डी। तो जो कोयले की खदानें हैं, सबसे ज़्यादा कोयला कहाँ पे मिलता है भारत में, मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि सबसे ज़्यादा जो कोयले की खानें हैं वो कहाँ पे है और सबसे बड़ी जो स्टेट है कोयला प्रोडक्शन में वो कौन सी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा जल प्रदूषण का उपचार है? कि जो जो हमारे पास जल है, जो हमारे पास पोल्यूशन होता है, वाटर जो पोल्यूशन होता है उसको सही करने के लिए सही तरीके का जो हमारे पास ट्रीटमेंट है वो कौन सी है? तो वो है रिवर्स ओसोमोसिस। ठीक है, जो पानी रिसता है ज़मीन में, ठीक है, जो ज़मीन है आजकल जो सारी ही ज़मीन है उसमें क्या है, कंक्रीट है, तो पानी को पानी ज़्यादा रिस नहीं सकता। जो हमारा ग्राउंड बैट, जो ग्राउंड वाटर है उसका लेवल की हो, क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है धीरे धीरे, क्योंकि सारी हर जगह पक्की गलियां बन गई हैं, पक्की सड़कें बन गई हैं, पक्की नालियां बन गई हैं, तो पानी कहाँ से रिसेगा, और पानी रिसेगा नहीं तो उसकी प्यूरिफिकेशन कैसे होगी। तो जो ग्राउंड वाटर है वो भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जो ग्राउंड वाटर है उसका लेवल भी क्या हो रहा है, कम हो रहा है। ठीक है, तो जो हमारे पास जल पर, जो पोल्यूशन है उसको, जल पोल्यूशन जो हमारे पास वाटर जो प्रदूषण है उसको उपचार करने के लिए जो प्रोसेस है वो कौन सी है, रिवर्स ऑस्मोसिस। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास आ, नि-, निरंकक और महालेख परीक्षक संसद में निम्नलिखित में से किस समिति के निक-, निकटता से जुड़े हुए हैं। तो जो हमारे पास एक कमेटी है जिसका जो हमारे पास कम, जो हमारे पास कंप्यूटर एंड ऑडिटर जनरल होते हैं, जो that is the closely related to which committee, तो ये किसको देखते हैं, तो इसका सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर सी, जो हमारे पास पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज होती है, जो पब्लिक जो पैसा लगाया जाता है उसका जो ऑडिट करते हैं वो कौन सी वो कौन देखेगा, जो हमारे पास कैग होता है। ठीक है जी, जो हमारे पास कैग होता है ये के कौन से आर्टिकल में आता है, तो कैग जो है हमारे पास 148 जो है आर्टिकल के अंडर आता है कैग। अब जो कैग है हमारे पास, इसका क्या होता है कि अगर सरकार पैसा खर्च कर देती है तो उसके बाद उसका हिसाब किताब लगाना, तो उसका हिसाब किताब कौन लगाएगा, तो वो कौन लगाएगा, जो हमारी कैग की कमेटी होती है वो लगाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो chief minister of state are the member, जो चीफ मिनिस्टर होता है स्टेट का वो किस का मेंबर होता है, तो वो होता है हमारे पास जो हमारे पास नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो होती है, राष्ट्रीय विकास परिषद जो होती है, उसका क्या होता है, मेंबर होता है। कौन, चीफ मिनिस्टर जो होता है, राज्य का जो मुख्यमंत्री होता है वो राष्ट्रीय विकास परिषद का क्या होता है, सदस्य होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो कुतुब मीनार के परिसर में मेहरौली स्तंभ मुख्य रूप से मुख्य रूप से किस के लिए प्रसिद्ध है, तो जो हमारे पास कुतुब मीनार है वहाँ पे एक मेहरौली जो पिलर है, कॉम्प्लेक्स है, पिलर है, वो किसके लिए फेमस है, तो वो किसके लिए फेमस है, option number B, sorry option number C जो है हमारे पास एक्सीलेंट क्वालिटी ऑफ स्टील, जो हमारे पास उत्कृष्ट गुणवत्ता वाली जो स्टील है वो वहाँ पे यूज़ की गई है, इसके लिए वो फेमस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि भारत में खरीफ फसल की कटाई का मौसम क्या है। जो खरीफ की फसलें होती हैं उसको कब काटा जाता है, तो कब काटा जाता है हमारे पास सितंबर अक्टूबर। ठीक है जी। अब जो दो प्रकार, तीन, जो हमारे पास दो प्रकार की फसलें होती हैं, एक रबी की फसल होती है और एक हमारे पास खरीफ की फसल होती है। तो खरीफ की फसल वो फसल होती है जब हमारे पास मौसम ठंडा होता है तब उसको काटा जाता है। मतलब इसको बीजा कब जाता है, तो इसको बीजा कब जाता है, जो हमारे पास मार्च अप्रैल के बाद इसको बीजा जाएगा। और रबी की फसलें कौन सी होती हैं, जब उन्हें कब काटा जाएगा, मार्च अप्रैल में काटा जाता है, उनको रबी की फसलें कहा जाता है। और जिनको अक्टूबर, सितंबर अक्टूबर में काटा जाता है उन्हें क्या कहा जाता है, खरीफ की फसल। जैसे अभी जो धान है, ठीक है, धान किसकी फसल है, तो खरीफ की फसल है। जो गेहूं होता है वो किसकी फसल होती है, जो गेहूं रहता है वो किसकी फसल रहती है, तो वो किसकी होती है, हमारे पास रावी की फसल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा सबसे अधिक, जो सबसे अधिक सॉलिड जो होता है, सॉलिड वेस्ट होता है, वो क्या होता है। सबसे ज़्यादा जो हमारे पास प्रोड्यूस होता है सॉलिड वेस्ट, वो कहाँ से प्रोड्यूस होता है, तो कहाँ से प्रोड्यूस होता है, वो हमारे पास जो मैन्युफैक्चरिंग होता है, ठीक है, जो हमारे पास बी निर्माण जो होता है, मैन्युफैक्चरिंग जो करती है, जो कंपनियां मैन्युफैक्चरिंग करती हैं, वो सबसे ज़्यादा वेस्टेज निकालती हैं। जो हमारे पास जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स जो गैजेट्स होते हैं, जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं, उनका बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, कचरा होता है और वो डी डीकम्पोजेबल नहीं होता है, ठीक है, तो उनका सबसे ज़्यादा वेस्ट होता है, जो पोल्यूशन, उसको वेस्ट, उसको क्या नहीं किया जा सकता, डीकम्पोज नहीं किया जा सकता। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, जो पोटासियम पैरामैग्नेट होता है उसको यूज़ किया जाता है प्योरीफाई क्या करने के लिए, पानी को प्योरीफाई करने के लिए क्यों किया जाता है, उसमें क्या ऐसी क्वालिटी होती है जिसके लिए उसको यूज़ किया जाता है पानी की, जो पानी को शुद्ध करने के लिए, शुद्ध शुद्ध करने के लिए तो क्यों किया जाता है वो, that is the, इसकी क्या होती है, it's it is an oxidising agent. जो हमारे पास होता है ये क्या होता है, एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, इसलिए इसको क्या किया जाता है, यूज़ किया जाता है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। क्लियर है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जो डीडीटी है, जो डीडीटी छिड़की जाती है किस पे, जो हमारे पास स्प्रे की जाती है उस पे, फसलों पे, तो वो किस तरह का पोल्यूशन होता है, डीडीटी को छिड़क के किस किस तरह का पोल्यूशन होता है। तो आपको पता है कि जो कीट पतंगे होते हैं वो फसल को खाते हैं, उससे बचाने के लिए हम क्या करते हैं, एक स्प्रे करते हैं जिसको डीडीटी कहा जाता है। तो उसकी वजह से कौन-कौन से पोल्यूशन होते हैं, कौन-कौन सा प्रदूषण होता है, तो वो कौन सा होता है, पानी और जो हमारे पास मिट्टी दोनों का जो उसमें क्या होता है, उसका नुकसान होता है, उसमें पोल्यूशन फैलता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट है हमारे पास, जो हमारे पास which cell is the pancreas produce the insulin, जो इंसुलिन होती है, ठीक है, वो हमारे पास कहाँ उसका जो उत्पादन होता है वो कहाँ किस कोशिका में होता है, ठीक है, जो पेनक्रियाज होता है उसमें कौन सी कोशिका इंसुलिन का उत्पादन करती है, कि हमारे पास पेनक्रियाज में कौन सी ऐसी कोशिका है जो इंसुलिन, इंसुलिन को उत्पा-, उसका, उसकी प्रोडक्शन करती है या मतलब उसको प्रोड्यूस करती है। तो इसका जो सही आंसर है हमारे पास वह है ऑप्शन नंबर डी, ये जो हमारे पास क्या होते हैं लैंगरहैंस जो होते हैं, मतलब आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस जो होते हैं, ऑप्शन नंबर डी जो है इसका सही आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसका प्रतिबिंब रेटिना पे बनता है। जब हम किसी वस्तु को देखते हैं, इम्पोर्टेंट है कि जो जब हम किसी वस्तु को देखते हैं तो उसकी इमेज कहाँ पे बनती है, रेटिना पे बनती है। और रेटिना में कौन सा लेंस होता है, कन्वेक्स होता है। कौन सा लेंस होता है हमारी आंख में, कन्वेक्स लेंस होता है। तो कन्वेक्स लेंस होता है तो इमेज कैसी बनेगी, मैंने आपको बताया हुआ था उसकी इमेज कैसी बनेगी, रियल एंड इन्वर्टेड। कैसी बनेगी, वास्तविक बनती है और उल्टी बनती है। ठीक है, कन्वेक्स लेंस में हमारे पास इमेज रियल बनती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि काइनेटिक energy डिपेंड्स अपॉन, जो काइनेटिक energy है वो किस किस पे डिपेंड करती है, तो किस पे डिपेंड करती है, मास और वेलोसिटी दोनों पे। तो आपको पता ही है कि काइनेटिक energy कब आएगी, जब हमारे पास जो बॉडी होगी, जो ऑब्जेक्ट होगा वो किस में होगा, गति में होगा। गतिज, गतिज ऊर्जा तभी आती है जब बॉडी में क्या होगा, उसका मास होगा और वेलोसिटी का स्क्वायर होगा। ये गतिज ऊर्जा का क्या होता है, formula, half M V square होता है। मतलब गति जो है हमारे पास वो किसका होना चाहिए, मास भी होना चाहिए और क्या होना चाहिए, वेलोसिटी वो बॉडी की उस पर डिपेंड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारे पास which form of the supply to heat energy stored during change in the temperature of the substance, कि अगर हमारे पास किसी बॉडी का जो टेम्परेचर है वो चेंज हो रहा है तो उसके चेंज होने से, तापमान के चेंज होने से उष्मा के किस रूप, उष्मा के किस रूप में आपूर्ति होती है, मतलब कम होती है, तो कौन सी है वो हमारे पास काइनेटिक energy की गतिज ऊर्जा। अगर किसी बॉडी का टेम्परेचर क्या हो रहा है, अगर मैं किसी हीट energy को क्या करूं, स्टोर करके रखूं और उसका टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो उसकी जो गति ऊर्जा है वो भी क्या होगी, चेंज होगी, क्योंकि काइनेटिक energy जो होती है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है अंडर रूट टी के, कि टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। अगर टेम्परेचर चेंज होगा तो उसकी काइनेटिक energy भी क्या होती जाएगी, चेंज होती। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, atom of the same elements having the different mass number is called, कि ऐसा एटम जिसके क्या हो, एक तत्व के परमाणु अलग-अलग होते हैं, द्रव्यमान की संख्या को क्या कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है आइसोटोप्स। क्या कहा जाता है, आइसोटोप। अगर मेरे पास कोई भी एलिमेंट है, ये इसका होता है एटॉमिक नंबर, ये होता है इसका मास नंबर। अगर हमारे पास कहा गया कि मास नंबर जो हमारे पास atom having the same having different mass number, कि ये चीज़ क्या है हमारे पास डिफरेंट है और ये चीज़ क्या है सेम है। अगर मास नंबर चेंज हो रहा है, मतलब ये कहाँ पे लाइज कर रहा है, टॉप में लाइज कर रहा है, तो इसका मतलब ये क्या हुआ, आइसोटोप।
क्लियर है जी कि जो हमारे पास क्या होगा कि किसी भी same element having the different mass number, mass number क्या है, डिफरेंट है, बट एटॉमिक नंबर उसका क्या है, सेम है, तब कौन सी प्रोसेस होती है, तब उसको उन एलिमेंट्स को क्या कहा जाता है, आइसोटोप। टॉप मतलब टॉप वाला, ठीक है, ये कोई एलिमेंट है, ये एटॉमिक नंबर है और ये क्या है, मास नंबर। क्लियर है जी। नेक्स्ट है, अगर ये चेंज होता है, ये डिफरेंट है, मान लो कि एटॉमिक क्या है हमारे पास है, एटॉमिक नंबर डिफरेंट है, एटॉमिक नंबर हमारे पास डिफरेंट है, तो ये नीचे मतलब बार में लगा हुआ तो उसको क्या बोलेंगे, आइसो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि किस, जो हमारे पास किस वॉइसरॉय के टाइम जो भारत की जो राजधानी थी उसको बदलकर कोलकाता से बदलकर दिल्ली बना दिया गया था, उस टाइम कौन था? तो मैंने आपको बताया हुआ है, तो उस टाइम कौन था, लॉर्ड हार्डिंग। ठीक है, लॉर्ड हार्डिंग थे। जब दिल्ली दरबार लगा था 1911 में, 1911 में डिसीजन लिया गया था कि भारत की जो राजधानी है उसको कलकत्ता से बदलकर कहाँ बना देंगे, दिल्ली बना देंगे। और उस टाइम जो ब्रिटेन से जॉर्ज फाइव आए हुए थे और उनकी जो क्वीन थी मैरी वो आई हुई थी। और इसमें एक बात, एक डिसीजन और लिया गया था कि जो बंगाल का विभाजन हुआ था उसको कैंसिल कर दिया। और ए 1911 में जो दिल्ली दरबार लगाया गया था वो लॉर्ड हार्डिंग के द्वारा ही लगाया गया था 1911 में, और उसी टाइम ये डिसीजन लिया गया था। और एक अप्रैल, एक अप्रैल 1912 को भारत की जो राजधानी थी वो किसको बना दिया गया था, दिल्ली को बना दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि हमारे पास कि जो हमारे पास कोर्ट ऑफ फिजिशियन इन जो हमारे पास जो कनिष्क का जो राजद्वार था, जो राजद्वारी था, कनिष्क का एक राजद्वारी था, वो जो चिकित्सक था, तो उसका क्या नाम था? तो ये इम्पोर्टेंट है कि कनिष्क के द्वार में एक राजद्वारी हुआ करता था, वो क्या था, एक फिजिशियन था, ठीक है, तो वो कौन था, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम था चरक। क्या नाम था उसका, चरक। ठीक है जी, ऑप्शन नंबर सी जो है वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है हमारे पास वह वह क्षेत्र जो गंगा और सिंधु नदी प्रणालियों के बीच एक जल विभाजन करता है, कि वे कौन सा हमारे पास एरिया है जो गंगा और इंडस रिवर के बीच में है, वाटर को डिवाइड करता है, तो वो कौन सा है, अंबाला, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, ऑप्शन नंबर डी जो, जो है इसका सही आंसर है। वे क्षेत्र जो गंगा और सिंधु नदी प्रणालियों के बीच में एक जल विभाजन विभाजन है, तो वो कौन सा है, अंबाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो हमारे पास सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं वो सुपरवाइज करते, सुपरवाइज किए जाते हैं, तो किसके द्वारा सुपरवाइज किए जाते हैं? जो हमारे पास सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं तो वो जो हमारा हाई कोर्ट होता है उसके थ्रू उनको देखा जाता है, जो सब ऑर्डिनेट कोर्ट्स होते हैं हाई कोर्ट को देखता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा दुनिया का शीर्ष पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार है? कि जो हमारे पास इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन अवार्ड दिया जाता है, तो सबसे जो इम्पोर्टेंट जो जो अच्छा अवार्ड है, जो हाईएस्ट अवार्ड है दुनिया का, जो इन्वायरमेंटल की फील्ड में, कंजर्वेशन की फील्ड में दिया जाता है, कंजर्वेशन के अवार्ड, इन्वायरमेंटल कंजर्वेशन अवार्ड दिया जाता है, तो उसका क्या नाम है? तो उसका नाम है गोल्डन पांडा अवार्ड। कौन सा अवार्ड है? गोल्डन पांडा अवार्ड जो है वो इस फील्ड में दिया जाता है, पर्यावरण संरक्षण पुरस्कार के रूप में दुनिया का सबसे, आ, सबसे उच्चतम जो अवार्ड है वो ये है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जो हमारे पास गैल्वेनोमीटर होता है can be converted into volt meter by connecting, कि जो हमारे पास गैल्वेनोमीटर है, अगर हमें मतलब गैल्वेनोमीटर को जो है the galvanometer can be converted into volt meter, अगर ये गैल्वेनोमीटर है इसको किस में बदलना है, वोल्ट मीटर में बदलना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा? तो हम क्या करेंगे, एक रेजिस्टेंस लगाते हैं और उस रेजिस्टेंस को कैसे लगाते हैं, सीरीज में, हाई रेजिस्टेंस इन सीरीज, ठीक है। ऑप्शन नंबर जो है हमारे पास बी, कि हाई रेजिस्टेंस को कैसे जोड़ेंगे, सीरीज में जोड़ेंगे और हमारा जो गैल्वेनोमीटर है वो किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वोल्ट मीटर। ये गैल्वेनोमीटर है, इसके साथ मैं सीरीज में क्या लगाऊंगा, रेजिस्टेंस लगाऊंगा, और जो हमारे पास ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, वोल्ट मीटर। क्लियर है जी, इंपॉर्टेंट है। अगर हमारे पास, अगर मुझे गैल्वेनोमीटर को अमीटर में कन्वर्ट करना है तो जो हमारी रेजिस्टेंस है वो कैसे लगाई जाती है, पैरेलल में लगाई, ठीक है। अगर हमारी रेजिस्टेंस को पैरेलल में लगाएंगे तो ये किस में बदल जाएगा, अमीटर में। अगर सीरीज में लगाएंगे तो ये किस में बदल, बदल जाएगा, वोल्ट मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास मधुमक्खी का डंक होता है उसमें को उस जो होता है उसमें क्या होता है, ठीक है, वो एसिड होता है, बेस होता है, सोल्टी होता है, अल्कलाइन होता है, या जो हमारे पास कोरेसिव लिक्विड होता है, तो वो कौन सा होता है जी? ऑप्शन नंबर ए एसिड होता है, ठीक है जी। कौन सा होता है, एसिड होता है। और इसमें मधुमक्खी के डंक में कौन सा एसिड होता है, उसको बोलते हैं फॉर्म, फॉर्मिक एसिड होता है। नेक्स्ट है हमारे पास जो सूर्य की सबसे बाहरी जो परत होती है उसको क्या कहा जाता है, सूर्य की बाहर वाली परत है उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है ऑप्शन नंबर डी कोरोना, ठीक है। जो हमारे पास कोरोना है उसे क्या कहा जाता है, जो सूर्य की सबसे बाहरी वाली परत है उसे क्या कहते हैं, कोरोना, ठीक है, option number D. Next question हमारे पास कि जो हाईएस्ट जो परसेंटेज होती है कार्बन की वो किस कोयले में सबसे ज़्यादा होती है, सबसे ज़्यादा जो आ, कोयले की का, कार्बन की जो परसेंटेज होती है वो किस कोयले में सबसे ज़्यादा होती है, तो एंथ्रासाइट, ठीक, एंथ्रासाइट ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जो 95% जो कार्बन की मात्रा होती है वो इसमें होती है, और सबसे कम किस में होती है, तो इसमें पीट, पीट्स जो होता है इसमें, ठीक है, सबसे कम इसमें होती है, सबसे ज़्यादा इसमें एंथ्रासाइट।
नेक्स्ट हमारे पास कहा गया है कि इसमें से कौन सी सिटी है जो न्यू कैपिटल ऑफ इस, जिसे सिमीधान, सिमीमर्धन कहा जाता है, सिमीमर्धना कहा जाता है, तो वो किसकी राजधानी है? कि निम्नलिखित में कौन सा शहर सिमीमर्धान की राजधानी है, तो वो किसकी राजधानी है? तो वो है अमरावती। किसकी है जी? अमरावती। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है कि जो रिंग ऑफ फायर है वो कहाँ पे है? तो रिंग ऑफ फायर जो है, जो जहाँ पे भूकंप आते रहते हैं, तो वो किस ओशन में है, ऐसे है वो सारी ही मैं बताऊंगा। यहाँ पे कौन कौन सी कंट्रीज़ होती हैं, तो आपके लिए यही क्वेश्चन है कि रिंग ऑफ फायर में कौन कौन सी कंट्रीज़ आती हैं जहाँ पे डेली भूकंप आते रहते हैं, तो वो किस में है, किस ओशन में है, किस सागर में, महासागर में है, तो वो है प्रशांत महासागर। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। और आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि रिंग ऑफ फायर में कितनी कंट्रीज़ आती हैं। ठीक है, रिंग ऑफ फायर में कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जहाँ पे डेली जो है वो पाँच या छः बार क्या रहते हैं, भूकंप आते रहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कहा गया है कि जो हमारे पास एक जीवाणु होता है जो पौधों में क्रॉन पत्ती जो हमारे पास रोग का कारण बनता है, तो वो कौन सा कौन सा होता है? इसमें से जो हमारे पास सही ऑप्शन क्या है कि वो जीवाणु जो पौधों में क्रॉन पित्त रोग का कारण बनता है, क्रॉन पित्त जो रोग होता है उसका कारण बनता है, तो वो कौन सा जीवाणु होता है? तो ऑप्शन नंबर है इसकी जो हमारे पास बी है। ठीक है, एग्रोबैक्टीरिया जो ट्यूमरिफेंसिस होता है, ठीक है, वो इसका कारण होता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी ऑफ डायरेक्ट करंट, जो हमारे पास फ्रीक्वेंसी होती है डायरेक्ट करंट की, तो वो कितनी होती है? जीरो होती है। फ्रीक्वेंसी कितनी होती है? जीरो डायरेक्ट। ठीक है, डायरेक्ट करंट मतलब सीधी लाइन, और अल्टरनेटिव करंट मतलब alternative current up and down, positive and negative. तो हमारे पास एक साइकिल को कंप्लीट करता है तो इसको क्या बोलते हैं? एसी करंट बोलते हैं, इसको डीसी बोलते हैं, डायरेक्ट करंट। तो इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो जीरो होती है और इसकी जो फ्रीक्वेंसी होती है वो होती है, ठीक है। तो ये हमारे पास इसका जो सही आंसर है वह है option number A zero. Direct current जो होता है, frequency of the direct current क्या होती है? जीरो होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारे पास। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि जो वेदों वेद जो कर्मकांडों से संबंधित है उसे क्या कहा जाता है? जिसमें कर्मकांड जो हमारे पास जो कर्मकांड के बारे में जिस वेद में लिखा गया है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है आयुर्वेद। ठीक है, आयुर्वेद में जो है जितने भी हमारे पास आ, जो भी हमारे पास लिखा गया है कर्मकांड के रिलेटेड, जिस तो वो किस में लिखा गया है, तो वो किस में लिखा गया है? आयुर्वेद। हमारे पास चार चार वेद है, ऋग्वेद, सामवेद, अथर्ववेद।
और यजुर्वेद। तो इन वेदों के बारे में हमारे पास हमारी जो वेद है ये चार वेद है, तो इसमें हर एक में लिखा गया है कौन कौन सा वेद किससे रिलेटेड है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास कि जो प्रधानमंत्री के द्वारा उज्ज्वल योजना चलाई गई थी, तो वो उज्ज्वल योजना कब चलाई गई थी, और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए कि वो उज्ज्वल योजना प्रधानमंत्री के द्वारा कब लॉन्च की गई थी, और ये जो उज्ज्वल योजना है ये किसके लिए थी। तो उज्ज्वल योजना किसके लिए थी कि जो हम फ्री क्या करेंगे, जो पिछड़ा वर्ग है उसको क्या करेंगे, एलपीजी जो है उसके कनेक्शन मुफ्त देंगे। ठीक है जी, एलपीजी के कनेक्शन क्या देंगे, मुफ्त देंगे। तो ये जो स्कीम है ये प्रधानमंत्री के द्वारा लॉन्च की गई थी कि जो पिछड़ा वर्ग है उनके उन्हें क्या दी जाएगी, एलपीजी का कनेक्शन दिया जाएगा और वो फ्री दिया जाएगा। ऑप्शन नंबर ए जो है इसका सही आंसर। नेक्स्ट है हमारे पास जो एग्रोनॉमी है वो प्रैक्टिस होती है किसकी, किसकी प्रथा को बढ़ाने की, एग्रोनॉमी बढ़ाने की प्रथा है किसकी, तो ये क्या है हमारे पास ऑप्शन नंबर ए, जो हमारे पास पौधे और जानवर होते हैं उसकी प्र, उसकी प्रथा को बढ़ाने के लिए, उसकी प्रैक्टिस को बढ़ाने के लिए हमें उसको क्या कहा जाता है, उसको कहा जाता है एग्रोनॉमी। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। ये जितने भी क्वेश्चन प्रीवियस SSC CGL में आए हुए हैं मैं आपके लिए लेके आया हूँ। तो उम्मीद करूँगा कि ये वीडियो आपको आने वाले एग्ज़ाम में फ़ायदा पहुँचाए। आप हमारे साथ UC LIVE के साथ जुड़कर अपनी तैयारी को कंटिन्यू करें, और जिन्होंने पहले की क्लासेस नहीं देखी हुई हैं वो पहले पहले की क्लासेस देखें ताकि आपको आइडिया हो जाए कि हमने क्या सीरीज़ स्टार्ट की हुई। तो आज की क्लास हम यहीं पे ऑफ करते हैं। धन्यवाद।